हाई दोस्तों Tech News में आप सभी लोगों का स्वाधत है और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं WhatsApp और Facebook के बारे में तो चलिए दोस्तों मैं आपका टाइम रेश्ट दोई कि हम सीधे पॉइंट के तरफ हम जाते हैं और वीडियो स्टार्ट करते हैं मेरा नाम है इर्फान और आप देखने है आई टाइक तो दोस्तों सबसे पर आप बात करेंगे WhatsApp के बारे में आप सभी को बताए कि WhatsApp दुनिया की सबसे famous messaging app में से एक है दुनिया भर में इसके 1.2 billion users है और इंडिया में इस एप को हर महीने 200 million active users यूज करते हैं पिछले साल नवंबर में WhatsApp ने वीडियो कॉलिंग पीचर्स एड़ किया था और अब भारत में वीडियो कॉलिंग को लेकर कंपनी ने एक नया रिपोर्ट जारी किया है जिसमें बताया है कि भारत वीडियो कॉलिंग के मामले में सबसे आगे हैं वह इसलिए दोस्तों क्योंकि भारत हर दिन 50 मिलियन मिनिट वीडियो कॉलिंग वाटसप के जरिये करता है वही दुनिया भर में 340 मिलियन मिनिट वीडियो कॉलिंग की जाती है वाटसप के जरिये कमपनी ने बताया कि हर दिन 50 मिलियन वीडियो कॉलिंग भारत के जरिये की जाती है जो वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं, हाल ही में कमपनी ने अपडेट के जरी वीडियो कॉलिंग का नया बटन दिया है, इससे पहले एक बटन के जरी वाइस कॉल और वीडियो कॉलिंग की जाती थी, लेकिन अब यूजर्स की सहूलेत को देखते हुए कमपनी नया वीडियो कॉलिं भी देखने को मिल सकता है इसके बाद बात करें हम दोस्तों दुनिया की सबसे बड़ी सोचल मीडिया नेटवर्किंट वेबसाइट फेस्बुक के बारे में जी हाँ दोस्तों फेस्बुक आज सुबह लॉगिन करने में प्रोब्लम आ रही थी वहां ऑस्टेलिया में सुबह 11 बजे कोई भी बंदा फेस्बुक को लॉगिन नहीं कर पा रहा था फेस्बुक के डाउन होने के चलते जब यूजर फेस्बुक पर लॉगिन करने की कोशिस करता था तो उसे इस तरह की एरर सो होती थी फेस्बुक के डाउन होते ही यह मुद्दा ट्वीटर पे ट्रेंड करने लगा और ट्वीटर पे कई तरह के लोगों ने कमेंट करना सोरू भी कर दिया हाला के फेस्बुक की तरफ से मिली जानकारी में बताया गया यह एक तरफ की टेक्निकल प्रॉब्लम ती जो कि अब सॉल्फ हो चुकी है तो दोस्तो आपको भी अगर सुबो में इस तरह की प्रॉब्लम आई हो तो जरूर से मुझे कमेंट करके बताईएगा दोस्तो आज के लिए इतना ही वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए कमेंट कीजिए सब्सक्राइब करना ना बुलिए तब तक के लिए अपना दियान के दोस्तो टेक केर बाई